गुड मॉर्निंग स्टूडेंट तो आज हम कक्षा पाँचवीं के हिंदी विषय का दस नंबर का पाठ गड़ा धन यह देखेंगे। गड़ा धन मतलब छुपा हुआ धन या संपत्ति। तो देखो, सुंदरपुर गांव में रामदीन नामक किसान रहता था। उसके चार बेटे थे। सुंदरपुर गा नाम का एक गांव था और उस गांव में रामदीन नामक मतलब रामदीन नाम का एक किसान, किसान का मतलब क्या होता है, एक शेतकरी या किसान रहता था। उसके चार बेटे थे। रामदीन स्वयं तो बहुत परिश्रमी था, पर उसके चारों बेटे बड़े आलसी थे। रामदीन कैसा था? बहुत ही परिश्रमी, मतलब परिश्रमी मतलब मेहनती था, पर उसके चारों बेटे बड़े ही आलसी थे। उन्हें काम करना बिल्कुल पसंद नहीं था। हर समय इधर उधर बैठकर गप्पे मारा करते थे, मतलब हर समय इधर उधर घूमते रहते थे और अपने दोस्तों के साथ बैठकर गप्पे मारा करते थे। रामदीन इनके रामदीन उस उनके इस अल्लड़पन से परेशान था। अल्लड़पन मतलब उनके इस बचपन से या उनके बचपना से वह क्या था, परेशान था। मतलब बिल्कुल उनके वह जो इधर हर समय इधर उधर बैठकर गप्पे मारा करते थे, घूमते थे और कुछ भी काम नहीं करते थे। इन सारी बातों से रामदीन बहुत ही परेशान हमेशा रहता था। उसे हमेशा बेटों के भविष्य की चिंता सताया करती। उसे हमेशा बेटों के उनके उसके उसके मतलब रामदीन के जो चार बेटे थे उनके भविष्य की रामदीन को हमेशा चिंता सताया करती थी। चिंता सताना मतलब उनके भविष्य के बारे में उन्हें या रामदीन को बहुत चिंता लगी रहती थी कि भविष्य में उनका क्या होगा। वह दिन रात यही सोचा करता था कि बेटे अपना पेट कैसे पालेंगे। वह दिन रात क्या सोचा करता था, वह क्या कैसे करेंगे, जब उनका समय आएगा, जब तक मैं कमाता हूँ तब तक तो कोई बात नहीं, पर जब बेटों को कमाने का समय आएगा तो उनका क्या होगा, वह अपना पेट कैसे पालेंगे या अपना गुजारा कैसे करेंगे। एक रात वही वह इन्हीं विचार विचारों में खोया था। एक रात वह इन्हीं विचारों में खोया हुआ था। तभी उसकी पत्नी ने झिझकते हुए उसे एक उपाय सुझाया। मतलब जब वह विचारों में अपने ख्यालों में खोया हुआ था तभी उसकी पत्नी ने झिझकते हुए मतलब घबराते हुए उसे एक उपाय सुझाया, एक उपाय बताया। उपाय सुनकर वह कुछ देर सोचता रहा, फिर एकाएक खुशी से उछल पड़ा। जब पत्नी ने एक उपाय सुझाया तो उपाय सुनकर वह उस उपाय के बारे में कुछ देर क्या करने लगा, सोचने लगा और फिर एकाएक खुशी से उछल पड़ा। Thank you.